सो now Brightcom group और यहाँ पर कल conference call रही जो कि आपको पता चल गई होगी, और अगर नहीं पता है तो हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ जो मैंने कहा था जब रिजल्ट आए तो मैंने कहा था कि आपको सुबह बताऊंगा कि आपके कितने नंबर्स कहाँ कहाँ चेंज हुए, कितना ईपीएस और कितना एडजस्टेड हो चुका है, बुक वैल्यू क्या बैठी है। तो conference call को समझने से पहले हमें यहाँ पर देखेंगे 6.76 का Brightcom ग्रुप का अर्निंग पर शेयर अब हो चुका है बढ़कर, और पी रेशियो 4.05 पर जा चुका है, जो कि अपने ईपीएस से भी लो है। और यहाँ पर इंडस्ट्री तो आपको पता ही है, इंडस्ट्री का कोई नहीं, बुक वैल्यू पर शेयर यहाँ पर बढ़ चुका है, 30.61 का बुक वैल्यू पर शेयर आ चुका है। सो इतने सारे चेंजेस आ चुके हैं और अब यहाँ पर देखना है कि यहाँ पर क्या करता है। देखिए अभी ना सत्ताईस रुपये पर है स्टॉक, सत्ताईस पॉइंट पचपन के आसपास, और स्टॉक का बुक वैल्यू देखिए 30.61, और यही दिखाता है कि कितना अंडर परफॉर्मेंस है इस स्टॉक के अंदर भरा हुआ है। सो आप देखिए कि बुक वैल्यू के नीचे स्टॉक का प्राइस है, तो अभी तो ये रियल वैल्यू पर भी नहीं चल रहा है। सो अब देखिए conference call में क्या हुआ और Forensic audit जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है उस पर मैनेजमेंट क्या बोल रही है इस वक्त भी, जब इतने अच्छे रिजल्ट आए हैं उसके बाद क्या कह रही है। सो देखिए अभी यहाँ पर जो है आपका Forensic audit पर कहा गया है, कंपनी का कमेंट जो है वो हम वो पुराना और इस वक्त स्ट्रॉन्ग ही है, वो जो स्टांस पहले था वही स्टांस अभी भी है। और अगर कोई भी इंसान हो और अगर उसने कुछ गलत नहीं किया हो तो फिर वो एक ही बात ना जब भी आप पूछोगे तो वो बार बार वही कहेगा, उससे ज़्यादा क्या एग्रेशन दिखा सकता है। साफ सी बात है, किसी किसी से भी अगर आप पूछोगे अगर उसने कुछ किया नहीं है तो वो एग्जाम्पल नहीं देने लगेगा, वो यही कहा है कि भाई बिल्कुल भी नहीं किया है, आप चाहो तो जांच कर लो, जांच चल रही है। और कम, कमेंट जो मैनेजमेंट है वो यही कह रही है कि हमने कुछ भी गलत नहीं किया है और जब भी आएगा क्लीन चिट मिलेगी और यहाँ पर कुछ भी हमने गलत नहीं किया तो यहाँ पर कुछ भी निकल कर नहीं आएगा। हम अपनी तरफ से पूरा श्योर है, यहाँ पर कुछ भी गलत नहीं किया गया है, छेड़छाड़ नहीं करी गई है। Forensic audit एकदम क्लीन निकल कर आएगा। कब आएगा, जो भी आएगा वो रेगुलेटर के ऊपर है, रेगुलेटर को कोई चैलेंज नहीं कर रहे हैं, बस ये कहना है और इससे ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत भी नहीं है। तो सबसे पहली बात तो यही होगी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हम सब सुनना चाहते हैं। दूसरा जो है वो फ्री कैश फ्लो, जो कि यहाँ पर मैंने कहा था कि आपको फ्री कैश फ्लो के बारे में बताऊंगा, वो बताऊंगा, बट यहाँ पर जो मैनेजमेंट ने कहा है कि फ्री कैश फ्लो जो 92 करोड़ का निकल के आया है वो इस वक्त कम इसलिए आया क्योंकि यहाँ पर जो पेमेंट करी है, जो एडवांसेस करे गए हैं उसकी वजह से यहाँ पर कम आया। नेक्स्ट क्वार्टर क्यू फोर में आपका जो फ्री कैश फ्लो है वो बहुत अच्छे से आएगा, बढ़कर आएगा, प्लस में आएगा और भी ज़्यादा। तो यहाँ पर जो उन्होंने कहा कि फ्री कैश फ्लो फ्री कैश फ्लो ये कम क्यों हुआ, उसका एक रीज़न दिया गया है और वो रीज़न हम मानते हैं। और नेक्स्ट क्वार्टर में फ्री कैश फ्लो वो और भी ज़्यादा लाने की पूरी कह रहे हैं कि, कि कोशिश करते रहेंगे। तीसरा यहाँ पर बताया कि यहाँ पर जो डिविडेंड मिला है, जो मैंने आपको बताया था ओवरसीज, जो यहाँ पर ओवरसीज सब्सिडरी का यहाँ पर जो है वो यहाँ पर पाँच करोड़ और कुछ लैक्स का यहाँ पर जो है वो डिविडेंड आया है। तो उसके बारे में कहा है कि देखिए कंपनियाँ डिविडेंड दे रही हैं और इससे बढ़िया बात क्या होगी, ओवरसीज डिविडेंड आने लगा, ये और बड़ी हुई तो बड़ा डिविडेंड आएगा। फोर्थ आपका यहाँ पर है आपका जो कंज्यूमेबल के साथ है जो डील करी गई है, जॉइंट वेंचर हुआ है, वो उसके ऊपर पूछा गया। तो इसका यहाँ पर जो है साफ सी बात है जो पेरेंट है उसको बूस्ट करने के लिए ये किया गया है, जो कि हम बात कर चुके हैं, राइट। तो उसके ऊपर अब क्या ज़्यादा सुनना है, जॉइंट वेंचर का जो आपको असर है वो नेक्स्ट क्वार्टर क्यू फोर में आता हुआ दिखेगा। काम का जो काम का जिन्होंने स्टार्ट किया है ऑडियो का, वो जॉइंट वेंचर के जरिए किया है और जॉइंट वेंचर से ये 51% का शेयर यहाँ पर रखेंगे, 49% कंज्यूमेबल के जाएगा। सो और ये फिगर जो है वो उसमें जुड़ के आएंगे, यानी कि आपके स्टैंड अलोन में सिर्फ जुड़ के आएगा, कंसोलिडेट में जुड़कर नहीं आएगा। सो स्टैंड अलोन को मजबूत करने की पूरी यहाँ पर कोशिश चल रही है। पांचवी चीज़ यहाँ पर जो है, पांचवी बात जो है वो क्वांटम के ऊपर करी गई है। देखिए डायनामिक डायनामिक मार्केट जो है ना वो यहाँ पर काफ़ी डिफिकल्ट है उसके ऊपर कुछ कहना, बट यहाँ पर कहा है कि अप्रैल में गाइडेंस दी जाएगी, अप्रैल में यानी जब आपका क्यू फोर आएगा तब गाइडेंस इसके ऊपर दी जाएगी। और सीटीओ इन इजराइल वो बहुत एक्टिव हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर जो है कंपनी का गोल है ग्लोबल ब्रांड बनने का, और यहाँ पर चैट जीपीटी जीटीपी और उसका यूजेस का और जो फेसबुक के अर्निंग बढ़ी है उससे तो असर पड़ेगा ही, साफ सी बात है। तो फ्यूचर प्लान बहुत अच्छे हैं कंपनी के। और जो क्वांटम पे कहा है, क्वांटम का जो गुड प्रोडक्ट है, अगर हम इन्वेस्ट कर रहे हैं क्वांटम पर जो इन्वेस्ट किया है भाई, जो गुड प्रोडक्ट है क्वांटम कंप्यूटिंग में, वो यहाँ पर मल्टी फोल्ड यहाँ पर रेवेन्यू लाएगा। तो ये यहाँ पर इंक्रीज करने का है पूरा पूरा यहाँ पर जो है पूरा फोकस है रेवेन्यू इंक्रीज का, और इसमें हर कंपनी काम कर रही है और ये भी काम कर रही है। तो ये रहे पांच जो कि बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर जो है उन्होंने कहा है। बाकी सब वो पुराना जैसा ही है, वो उसमें क्या चेंज लाएंगे, बहुत ज़्यादा चेंज नहीं। जो गाइडेंस जिन्होंने कहा है अप्रैल की, इस पर नज़र रखेंगे। गाइडेंस अप्रैल में जो आएगी क्यू फोर के साथ वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी जो इन्होंने कहा है। तो सब कुछ ऑलमोस्ट ठीक ही लग रहा है। क्यू थ्री के नंबर्स जो कि शॉकिंगली बहुत बेहतर हैं और ये किसी को भी शॉक्ड कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर देखें तो स्ट्रॉन्गनेस तो दिख रही है स्टॉक के अंदर, और ये जो एक इंपॉर्टेंट लेवल है जहाँ से इसने बाउंस बैक दिया है वो तेईस रुपये पचानवे पैसे का लेवल, इसको नज़र में रखेंगे। एक तरीके से जिन्होंने भी ले रखा है, नए लोग हैं, वो इसको सपोर्ट की तरह माने। और अब देखना यही है कि क्या ये क्यू थ्री बॉटम बना दिया है, बॉटम बना दिया है या नहीं, ये सबसे बड़ी बात है। क्या ये क्यू थ्री बॉटम बना देंगे या फिर Forensic audit ही वो बॉटम बनाएगी। तो यही देखना है, या फिर हो सकता है क्योंकि Forensic audit ना चार दिन याद रहा, फिर अभी देखिए इतने स्ट्रॉन्ग नंबर्स आए हैं, पता नहीं मार्केट कैसे बिहेव करेगा, पता नहीं मार्केट इसको कैसे लेगा, ये देखना बाकी है, राइट। तो हो सकता है कि क्यू थ्री में क्यू थ्री की वजह से शायद बॉटम बन जाए, तो अभी यही देखना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए स्ट्रॉन्गनेस किस तरीके से आई है, और मुझे लगता है कि ये जो क्यू थ्री है वो तीस रुपये का लेवल निकालने में बहुत मदद करेंगे। और ये तीस रुपये का लेवल अगर निकल गया, उसके ऊपर क्लोजिंग आ गई, मज़े आने हैं बस, और कुछ नहीं है। तो देखना यही है क्या दिखाता है मार्केट हमको। बाकी अगर आप देखोगे तो आप ये देखिए कि यहाँ पर जो है पिछले दिन की, यानी कि फ्राइडे को क्लोज हुआ, थर्सडे का यहाँ पर देखिए, थर्सडे के जो क्लोजिंग है, क्लोजिंग प्राइस है, उसके ऊपर ही सत्ताईस रुपये दस पैसे का क्लोजिंग प्राइस था थर्सडे के दिन, राइट। उसके ऊपर ही क्लोज हुआ, जबकि बिकवाली भी आ गई थी, बिकवाली आ गई लेकिन उसके ऊपर ही क्लोज हुआ। तो स्ट्रॉन्गनेस तो दिखा रहा है, भले छोटी सी स्ट्रॉन्गनेस दिखाई, लेकिन स्ट्रॉन्गनेस दिखा रहा है। अब यही होगा कि क्यू थ्री क्या करता है, क्यू थ्री इसमें कितना जान फूकता है। मुझे लगता है कि यहाँ पर जो है शायद शायद ये तीस रुपए का लेवल हमें मंडे के दिन निकलते हुए उसके ऊपर क्लोजिंग मिले। सो मंडे का कल का वेट करिए। मैं जानता हूँ यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा उत्सुक होंगे सभी लोग कि यहाँ पर जो है काफ़ी एक्साइटेड हैं कि यहाँ पर मंडे का मार्केट अभी ओपन हो जाए। एक्चुअल में देखना यही है कि क्या रिएक्शन रहता है Bcg का इसके ऊपर, तो रिएक्शन सब लोग देखना चाहते हैं, रिएक्ट कैसा करता है। कोई बात नहीं, कल का दिन है, कल देखते हैं। तो अगर आप कुछ वीडियो में भी प्रॉब्लम, कुछ पूछें, कुछ बताना, कुछ कहना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और आप दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।